अल्पसंख्यक मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जमाल सिद्दीकी साहब इस वक्त मेरे साथ मौजूद है। जमाल साहब, कितना बड़ा सिनेरियो इसको आप लोग लेकर चल रहे हैं कि दक्षिण भारत में आप लोग अपनी स्थिति को मजबूत कर पाएंगे?
देखिए, दक्षिण भारत जो है वो भारतीय जनता पार्टी के लिए बहुत उपयोगी है और भारतीय जनता पार्टी का पूरा फोकस दक्षिण भारत पर है। और मुझे लगता है कि इंशाअल्लाह आने वाले समय में जिस प्रकार से उत्तर भारत में और पूरे देश में कमल खिला है, दक्षिण भारत में भी कमल खिलने वाला है।
के सी आर बाय बाय का आप लोगों ने एक नारा दिया है और लगभग एक सौ उनतीस लोकसभा सीटें हैं तो वहीं एक सौ उन्नीस विधानसभा सीटें भी है तेलंगाना की। किस तरीके से इस इस गढ़ को आप ढा पाएंगे, मजबूत कर पाएंगे, कैसे अपनी पैठ बनाएंगे?
मुझे लगता है ये कांग्रेस के निकम्मापन से हुआ है और जिस प्रकार से माननीय मोदी जी का जादू पूरे देश में चला है और जिस प्रकार से माननीय मोदी जी ने सबका साथ सबका विकास का जो काम किया है, वो काम यहाँ भी लोग देख रहे हैं और मोदी जी को मिस कर रहे हैं। इसलिए मैंने देखा कल आदरणीय नड्डा जी के रोड शो में किस तरह जन सैलाब उमड़ा था। ये संकेत है कि आने वाला समय भाजपा के लिए यहाँ पर कमल खिलने वाला है।
हैदराबाद की बात करें, आंध्र प्रदेश की बात करें, तेलंगाना की बात करें, तमिलनाडु की बात करें, तो स्थिति को मजबूत करने के लिए आप लोगों को ज़मीन पर उतरना पड़ेगा। आपको लगता है कि जो स्थिति उत्तर भारत की थी वही ग्राउंड पे काम, बूथ जिला मंडल को लेकर आप लोग निकलेंगे, उस तरीके से यहाँ काम होगा?
मुझे लगता है कि भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ता ज़मीन पर रहकर काम करने वाले कार्यकर्ता हैं। यहाँ जो कार्यकर्ता है वो आ, मिट्टी में और ज़मीन पर मेहनत करके पैदा होते हैं, नेता के पेट से कार्यकर्ता पैदा नहीं होता है।
राष्ट्रीय कार्यकारिणी से कितना फ़ायदा खासकर दक्षिण भारत को लेकर?
मुझे लगता है कि एक बहुत अच्छा यहाँ पर फ़ायदा होने वाला है, बहुत अच्छा यहाँ पर संदेश जाने वाला है। देश भर के लोग यहाँ पर इकट्ठा हुए हैं, मिलकर मंथन करेंगे और मुझे लगता है कि तेलंगाना के लोग जरूर आशीर्वाद देंगे।
चलिए, जमाल सिद्दीकी साहब को सुन रहे हैं, उत्तर प्रदेश का भी नेतृत्व करते हैं, राष्ट्र का भी नेतृत्व कर रहे हैं और अल्पसंख्यक मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष भी है। साफ तौर पर कह रहे हैं कि इस बार की तैयारी दक्षिण भारत को लेकर बहुत मजबूत नजर आएगी, क्योंकि ग्राउंड पर भाजपा के कार्यकर्ता नजर आ रहे हैं। कैमरा पर्सन रोहन के साथ मैं भावना, are nine news, Hyderabad.